क्यूट सी है स्माइल जिनकी, जो है नखरों का भंडार। एज तो है 20 साल, पर एक्टिंग के मामले में वो बड़ी बड़ी स्टार्स को भी है पीछे छोड़ती। हम बात कर रहे हैं एक्ट्रेस REEM SHAIKH की। रीम, जिन्हें लोग रीम नाम से कम और कल्याणी नाम से ज़्यादा जानते हैं। सिर्फ 16 साल की उम्र में REEM SHAIKH ने टीवी इंडस्ट्री में अपना एक बड़ा नाम बना लिया था और फिलहाल वो उनके न्यू सीरियल ishqmeinghayal के लिए जानी जा रही हैं। आज इस वीडियो में हम रीम की लाइफ स्टोरी और सक्सेस जर्नी के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं रीम के बारे में कुछ अनसुनी बातें। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। 8 सितंबर 2002 को मुंबई महाराष्ट्र की एक मिडिल क्लास family में REEM SHAIKH का जन्म हुआ। रीम की family में इनके मदर फादर हैं। वो अपने पेरेंट्स की सिंगल चाइल्ड हैं। इनके फादर का नाम समीर शेख है और मदर का नाम शीतल शेख। रीम ने अपनी स्कूलिंग ज्ञान केंद्र स्कूल लोखंडवाला मुंबई से कंप्लीट की। रीम स्टार्टिंग से ही पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और सारे सब्जेक्ट्स में अच्छे मार्क्स लाती थी, लेकिन मैथ में वो हमेशा से वीक रही हैं। सिंगल चाइल्ड होने की वजह से रीम अपने पेरेंट्स की बहुत लाडली रही हैं और इसी वजह से वो बचपन में काफ़ी ज़िद्दी थीं। बचपन में रीम से अगर कोई तेज़ आवाज़ में बात करता या डांट देता था तो रीम सहम जाती थी। लाडली बेटी होने के साथ साथ रीम एक जिम्मेदार बेटी भी रही हैं। भले ही रीम ने अपनी पढ़ाई एक अच्छे स्कूल से की, पर उन्हें इंग्लिश बोलने का ज़्यादा शौक नहीं है। रीम के पहले टीचर उनके फादर रहे, जो उन्हें हमेशा इस बात के लिए डांटते थे कि रीम इंग्लिश में बात करो। रीम जब छोटी थी तो टीवी में सॉन्ग्स चलाकर अपनी मम्मी का दुपट्टा ओढ़ डांस किया करती थी और तभी से रीम के फादर ने डिसाइड कर लिया कि वो रीम को एक्टिंग लाइन में ले जाएंगे। इसके बाद उनके फादर उन्हें ऑडिशन पर ले जाने लगे, पर रीम जहाँ भी ऑडिशन के लिए जाती रिजेक्ट हो जाती। रीम ने काफ़ी सारे ऑडिशन दिए और हर जगह रिजेक्शन ही फेस किए। फिर साल 2010 में रीम को सिर्फ 8 साल की उम्र में इमेजिन टीवी के सीरियल नीर भरे तेरे नैना देवी में देवी का रोल प्ले करने का मौका मिला। जब रीम ने ये टीवी शो किया तो रीम के पास गाड़ी भी नहीं थी, इसलिए दिसंबर की कड़क ठंड में वो 5:30 बजे अपने पापा के साथ स्कूटी पर ट्रैवल कर शूट पर जाया करती थीं। और रीम बताती हैं कि वो पल उनके लिए बहुत यादगार हैं और वो पल रीम कभी नहीं भुला सकती। इस शो में रीम की एक्टिंग को काफ़ी ज़्यादा नोटिस और पसंद किया गया और इसी से रीम को पहचान भी मिल गई। इसके बाद रीम को कई रोल मिले। उन्होंने खेलती है जिनकी आंख मिचोली, संकट मोचन महाबली, ये वादा रहा, ये रिश्ता क्या कहलाता है, चक्रवर्ती अशोका सम्राट, ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहा और दिया और बाती जैसे शोज में एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। इन सीरियल्स को करने के बाद रीम को 2 साल तक कोई काम नहीं मिला।
उन दो सालों में उन्होंने दस से भी ज़्यादा ऑडिशंस दिए, लेकिन उन्हें रिजेक्शन ही मिला। इसलिए रीम को लगने लगा था कि मैं अपना करियर एक्टिंग में नहीं बना पाऊंगी और एक्टिंग छोड़ने का फैसला लिया। लेकिन रीम के फादर ने उनसे बोला कि इतनी आसानी से तुम हार कैसे मान सकती हो। उनके फादर ने उन्हें समझाया। तब रीम ने सोचा कि अभी मुझे और ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। इसके बाद रीम बिना कुछ सोचे समझे सीरियल tujhse hai rabta के लिए ऑडिशन देने चली गईं। इस शो के लिए रीम ने तीन से भी ज़्यादा बार ऑडिशन दिए। फिर रीम का एक्ट पसंद करते हुए उन्हें लीड रोल के लिए सिलेक्ट कर लिया गया था। ये शो जी टीवी पर 2018 में आया। तब रीम सिर्फ 16 साल की थीं। इस सीरियल में रीम को कल्याणी मल्हार का रोल प्ले करने को मिला, जो उनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग था। इनके अपोजिट को एक्टर थे सहबान अजीम। दोनों की एक्टिंग और जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया और रीम को हर घर में कल्याणी के नाम से पहचान मिली। रीम और सहबान साथ में काम करते थे और ज़्यादातर साथ ही नज़र आते और दोनों काफ़ी अच्छा बॉन्ड शेयर करते थे, इसलिए दोनों के डेटिंग के र्यूमर्स आने लगे। लेकिन ये र्यूमर्स पूरी तरह से फेक थे, क्योंकि सहबान और रीम सिर्फ अच्छे फ्रेंड हैं और इस बात का उन्होंने खुलासा भी किया। साल 2020 में लकीली रीम को एक मूवी करने का मौका मिला, जिसका नाम था गुलमकई। ये एक बायोपिक मूवी थी जिसमें रीम की एक्टिंग को काफ़ी पसंद किया गया और उन्हें बहुत ही पॉपुलैरिटी मिली। इससे पहले वो चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर 2016 में फिल्म वजीर में काम कर चुकी थीं। साल 2022 में रीम ने कलर्स टीवी के सीरियल फना ishqmeinmarjava में एज ए लीड रोल काम किया और इस सीरियल से भी रीम को ऑडियंस का काफ़ी प्यार मिला। रीम कई म्यूजिक वीडियोस और कई छोटे मोटे रोल भी कर चुकी हैं। फरवरी 2023 में रीम का एक और टीवी शो ऑन एयर हुआ, जिसमें काफ़ी यूनिक सी स्टोरी दिखाई गई है। चलिए जानते हैं REEM SHAIKH के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें। रीम खतरा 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 और बिग बॉस सिक्सटीन में एज अ गेस्ट के तौर पर नजर आ चुकी हैं। रीम को जेनिफर विंगेट का माया वाला रोल बहुत ज़्यादा पसंद है और वो चाहती हैं कि ऐसा रोल उन्हें भी मिले। रीम ने जब पहली बार जस्टिन बीबर को देखा था, तभी से वो रीम के फर्स्ट सेलिब्रिटी क्रश बन गए। रीम का फेवरेट कलर वाइट है। रीम जब छः साल की थी तब उनका पहला फ़ोटो शूट हुआ, जिसके लिए उनकी फर्स्ट सैलरी तीन सौ रुपये मिली थी। रीम अपने पेरेंट्स को अपना दोस्त मानती हैं और अपना हर सीक्रेट शेयर करती हैं। इनके रिलेशनशिप की बात करें तो फिलहाल वो सिंगल हैं और अपना पूरा फोकस और टाइम अपने करियर को दे रही हैं। तो गाइज ये थी success story actress REEM SHAIKH की। अगर आप भी रीम को अब तक कल्याणी के नाम से जानते थे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही आपको रीम किस रोल में पसंद आई ये भी बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलें और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.